दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं central bank of India का नेट बैंकिंग फॉर्म को कैसे भरते हैं। आपका भी central bank of India में अकाउंट है और आप भी नेट बैंकिंग का सुविधा लेना चाहते हैं तो ये फॉर्म आपको भरना पड़ेगा। तो गाइस देखिए, भरने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना ब्रांच डाल देना होगा। जहाँ भी आपका ब्रांच होगा यहाँ भरेंगे। हमने हाजीपुर भर दिया है। उसके बाद देखिए गाइस, यहाँ पे डेट भरना होगा। जिस डेट में आप ये वाला फॉर्म भर रहे हैं वो डेट यहाँ पे आपको भर देना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे एप्लीकेंट नेम यानी जिनका अकाउंट है उनका यहाँ पे नाम भरना होगा। तो गाइज यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम। तो गाइज जैसे मान लीजिए आपका अगर फर्स्ट नेम है तो यहाँ फर्स्ट नेम भरेंगे। जैसे कि अगर मान लीजिए राम बाबू शाह आपका नाम है तो यहाँ पे राम फर्स्ट नेम हो जाएगा और बाबू मिडिल नेम हो जाएगा और यहाँ पे लास्ट नेम या सर नेम शाह हो जाएगा। अगर आपका सिर्फ फर्स्ट और लास्ट नेम है तो यहाँ पे फर्स्ट नेम भरेंगे और यहाँ पे लास्ट नेम भरेंगे। उसके बाद देखिए गाइज, मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद एड्रेस भरना होगा तो यहाँ पे आपको विलेज भरना होगा, विलेज, पोस्ट और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट भरना होगा। उसके बाद देखिए गाइज यहाँ पे है आपका जो है स्टेट भर देना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका एरिया का पिन कोड यहाँ पे इस वाले बॉक्स में भर देना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भरना होगा तो डेट ऑफ बर्थ आपको D D M M Y format में भरना होगा। तो यहाँ पे अपना डेट भरेंगे, उसके बाद महीना यहाँ पे भरेंगे, उसके बाद ईयर का लास्ट दो डिजिट यहाँ पे भरेंगे। उसके बाद देखिए आपको अपना पैन कार्ड का नंबर आपको पैन कार्ड से देख के यहाँ पे सही सही भर लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे भर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी भर लेना है। ईमेल आईडी भरने के बाद देखिए यहाँ पे आपको नीचे आना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो यहाँ पे देखिए सारा ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट, यहाँ पे ओडी है, टाइम डिपॉजिट। तो जो भी आपका अकाउंट होगा, जैसे कि आपका सेविंग होगा तो सेविंग के सामने अपना अकाउंट नंबर यानी खाता संख्या भर देंगे। अगर आपका करंट अकाउंट होगा तो करंट के सामने अपना खाता संख्या भर देंगे। तो हमने यहाँ पे अकाउंट नंबर भरा है, सेविंग है तो सेविंग के सामने यहाँ पे हमने भर दिया है। उसके बाद देखिए गाइज यहाँ पे आपको नीचे में यहाँ पे देखिए इंटरनेट बैंकिंग फैसिलिटी रिक्वायर्ड लेना है तो यहाँ पे यस पे टिक करेंगे। उसके बाद मोबाइल बैंकिंग फैसिलिटी लेना है तो यस पे करेंगे, नहीं लेना है तो नो पे टिक कर देंगे। तो जो सर्विस आपको लेना है उस पर टिक कर देंगे। उसके बाद देखिए गाइज यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे भर देना होगा। मोबाइल नंबर भरने के बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी भर देना होगा। उसके बाद हम आएंगे यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे। तो देखिए गाइज यहाँ पे जनरल कंडीशन लिखा हुआ है तो ये सब कंडीशन आपको पढ़ लेना होगा। यहाँ पे पढ़ने के बाद देखिए गाइज यहाँ पे आपको डेट फिर से भर देना होगा जिस डेट में फॉर्म भर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेंट सिग्नेचर यानी जिनका अकाउंट है वो अपना सिग्नेचर यहाँ पे करेंगे। तो इस तरह से फॉर्म कंप्लीट हो जाता है। तो इस फॉर्म के थ्रू आप अपना नेट बैंकिंग अप्लाई के लिए दे सकते हैं।